Welcome to MomStories. आज की कहानी का नाम है नीला सियार। एक बार की बात है, भोजन की तलाश में घूमता घूमता एक सियार नगर में आ गया। नगर के कुत्तों ने जैसे ही उसे देखा तो अपने स्वभाव के अनुसार उस पर भौंकने लगे। जान बचाने के लिए भागता हुआ वह सियार एक रंगरेज के घर में घुस गया। वहां कपड़े रंगने के लिए एक बड़े से बर्तन में नीला रंग घोलकर रखा हुआ था। हड़बड़ी में वह सियार उसी बर्तन में जा गिरा और जब निकला तो वह पूरी तरह नीला हो चुका था। कुत्तों के भय से उस समय वह बर्तन से निकल के वहीं रंगरेज के घर में दुबका रहा और जब रात हो गई तो छिपता छिपाता वह जंगल में पहुंच गया। अगले दिन जब वह जंगल में रोज की तरह निकला तो उसने महसूस किया कि जंगल के दूसरे जानवर उसे देखकर डर रहे हैं। पहले तो उसे कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन फिर जब उसने गौर से अपने शरीर को देखा तो पाया कि वह नीले रंग का हो चुका है। वह समझ गया कि यह रंग रंगरेज के घर में रखे बर्तन में गिरने की वजह से लगा है। दूसरे जानवरों को घबराया देखकर सियार के मन में इस मौके का फायदा उठाने की बात सूझ गई। उसने एक ऊंचे स्थान पे खड़े होकर जानवरों से कहा, मेरे जानवर भाइयों, मुझे देखकर घबराओ मत। मैं तुम्हारा नया राजा हूँ। मुझे स्वयं भगवान ने इस जंगल में भेजा है और कहा है कि मैं जाकर तुम लोगों का राजा बनूं और तुम्हारा पालन पोषण करूं। अगर तुम सब मेरी आज्ञा मानोगे तो मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। बेचारे जानवर, जिन्होंने पहली बार जंगल में कोई नीले रंग का जानवर देखा था, सियार की बात को सच मान बैठे और उसकी जय जयकार करने लगे। सभी जानवर उसकी आज्ञा का पालन करते और उसके आगे सिर झुकाते। अब तो उसे भोजन खोजने की भी जरूरत नहीं थी, क्योंकि दूसरे जानवर उसके लिए खुद भोजन का प्रबंध करके लाते। एक रात की बात है, चांदनी खिली हुई थी, मंद मंद हवा चल रही थी, मौसम बड़ा सुहाना था। राजा सियार अपने खास खास मंत्रियों और दरबारियों के साथ बैठा हुआ था। तभी अचानक जंगल के सियारों के चिल्लाने की आवाज आने लगी, जैसे कि सियार चांदनी रात में अक्सर किया करते हैं। अब राजा सियार था तो सियार ही। उसके कानों में जब दूसरे सियारों की आवाज पड़ी तो उससे रहा नहीं गया और मस्ती में उसने अपना मुंह ऊपर की ओर उठाया और चिल्लाना शुरू कर दिया।
अपने राजा को सियार की तरह चिल्लाता देखकर सारे जानवर चौंक गए। अरे, यह तो सियार है, कहीं से अपना रंग बदल के आ गया है। फिर क्या था, उसकी पहचान सामने आते ही सभी जानवर उसके पीछे भागे और उसे मारते मारते जंगल से बाहर निकाल दिया। बच्चों, इस कहानी से हमने क्या सीखा? हमें कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। एक ना एक दिन पोल खुल जाती है।